नमस्कार, आप लोगों का मेरे चैनल में स्वागत है। मैं आज आप लोग को बताने वाला हूं, अगर केंद्रीय विद्यालय संस्थान में अपने बच्चों का एडमिशन करवाना चाहते हैं क्लास एक में, तो जल्द से जल्द आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे क्लास एक और ऊपर से सभी कैंडिडेटों को ऑनलाइन स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं एक अप्रैल 2024 को ये पोस्ट अपडेट की गई है। केंद्रीय विद्यालय संस्थान KVS क्लास एक का एडमिशन आ चुका है। जो कैंडिडेट अपने जो भी कैंडिडेट है या अपने अपने बच्चे या फैमिली हो या किसी का भी एडमिशन करवाना है तो जल्द से जल्द फॉर्म को फिल कर लीजिए। तो यहाँ पर बताया गया है एप्लीकेशन एक चार दो हज़ार चौबीस को स्टार्ट हुआ है और यहाँ बताया गया है क्लास एक एडमिशन लास्ट डेट पंद्रह चार दो हज़ार चौबीस पाँच बजे यहाँ पे रखा गया है। और यहाँ पर देख सकते हैं एप्लीकेशन जो फीस की बात की गई है और क्लास दो का जो है लास्ट डेट आप यहाँ पे देख सकते हैं। जल्द से जल्द जो कैंडिडेट अपने फैमिली या किसी भी बच्चे का एडमिशन करवाना चाहते हैं क्लास एक में एडमिशन जल्द से जल्द करवा लीजिए। तो यहाँ पर बताया गया है KVS Class 1 Admission की एलिजिबिलिटी जो एज की है छः से आठ साल के बीच होना चाहिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं और आपको हम फॉर्म को फिल करके दिखाएंगे किस तरीके से फॉर्म फिल करना है। तो यहाँ पे आएंगे, आने के बाद आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन अगर एक में एडमिशन करना चाहते हैं तो एक, एक आप वन वाले पे रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे, अगर दो और दो वाले पे क्लिक करेंगे यहाँ पे फॉर्म का नोटिस मिल जाता है और फॉर्म ऑफलाइन यहाँ फिल की जाएगी। तो हम रजिस्ट्रेशन एक का करेंगे, आपको दिखाएंगे किस तरीके से रजिस्ट्रेशन बिना गलती के फॉर्म को फिल करना है। तो यहाँ पर इस तरीके का डैशबोर्ड ओपन होगा और यहाँ पर आप इंग्लिश में आप लैंग्वेज चाहते हैं या हिंदी में, इस जो डैशबोर्ड ओपन हुआ है अपने अकॉर्डिंग चूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्टेड कर लीजिएगा पहले स्क्रॉल डाउन करके और उसके बाद आगे बढ़े पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आगे बढ़े पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके बच्चे का फर्स्ट नेम मांगा जाएगा और आपके बच्चे का यहाँ में इस बॉक्स में आपको बच्चे का लास्ट नेम, उसके बाद इस बॉक्स में बच्चे का मिडिल नेम, फिर इसके बाद आपको क्या पूछा जा रहा है is your child disabled ability, आप यस या नो अपने अकॉर्डिंग चूज कर लेंगे। फिर इसके बाद आप यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ अपने बच्चे का चूज करेंगे। यहाँ पर बताया गया है एक चार दो हज़ार चौबीस से लेकर के एक चार दो हज़ार अठारह के बीच आपके बच्चे का डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए। और यहाँ बताया गया अगर आपकी बच्चे में बॉडी में डिसेबिलिटी है तो यहाँ पे एक चार दो हज़ार चौदह से लेकर के एक चार दो हज़ार अठारह जो कैंडिडेट डिसेबिलिटी है उनके लिए यहाँ पर छूट रखा गया है। यहाँ पर आप बता दें डिसेबिलिटी की बात जो की गई है तो यहाँ पर बच्चे की डिसेबिलिटी की बात की गई है, ऐसा नहीं कि कैंडिडेट जैसे अगर कोई पिता डिसेबल्ड है तो ऐसी स्थिति में वो नहीं, आप कोई बच्चा का डिसेबिलिटी है तो उसको ही यहाँ पर दो साल की छूट दी गई है। स्क्रॉल डाउन करेंगे, स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है क्या बच्चा केंद्रीय विद्यालय संगठन के का बच्चा है तो अगर बच्चा अगर केंद्रीय विद्यालय से संपर्क रखता है या फैमिली वर्क कर रहे हैं तो आप वर्किंग पेरेंट लिख सकते हैं, अगर नहीं है तो not applicable पे क्लिक करेंगे, क्योंकि ऐसे करने पे आपको यहाँ पे वहाँ से वरीयता दी जाती है। पहले उन्हीं बच्चों का सिलेक्शन किया जाता है जो वहाँ के पेरेंट वर्क कर रहे हैं, और अगर आप नहीं हैं तो आप not applicable पे क्लिक करेंगे और आपको यहाँ पे एंट्रेंस देंगे आपके बच्चे, उसके बाद ही आपके बच्चे का सिलेक्शन होगा। उसके बाद यहाँ पे ईमेल आईडी आप फिल करेंगे, यहाँ पर ईमेल एड्रेस जो फिल करेंगे फादर या अपने पेरेंट का फिल करेंगे। फिर इसके बाद आपको यहाँ पे पेरेंट का ही मोबाइल नंबर आप मेंशन कर सकते हैं। पेरेंट के लिए इसलिए क्योंकि बच्चे अभी तो मोबाइल चलाएंगे नहीं, इसलिए यहाँ पे पेरेंट का मोबाइल नंबर फिल करेंगे और ईमेल आईडी फिल करेंगे। फिर इसके बाद जो भी कैप्चर शो हो रहा है कैप्चर फिल करके आपको यहाँ पे रजिस्टर पे क्लिक करना है। जैसे ही रजिस्टर पे क्लिक करेंगे जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर ओटीपी आएगा। जैसे रजिस्टर्ड पे आप क्लिक करते हैं यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर शो होता है। आपको बताया जाता है कि जो आपने मोबाइल नंबर दिया था उस पर ओटीपी आएगा। ओटीपी डाल करके यहाँ पर जो भी कैप्चर शो हो रहा है कैप्चर फिल करके वेरीफाई पे क्लिक करेंगे। जैसे ही रजिस्ट्रेशन आपका कंप्लीट होगा उसके बाद आपका बच्चे का नाम यहाँ शो होगा, उसके बाद आपकी लॉगिन आईडी शो होगी, उसके बाद आपके बच्चे की डेट ऑफ बर्थ शो होगी और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं जो भी आप मोबाइल नंबर पंजीकृत किए वो शो होगा। उसके बाद आपको क्लिक here पे क्लिक करना है, लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए आपको यहाँ पे registration number, date of birth और यहाँ जो मोबाइल नंबर शो आप फिल करेंगे और यहाँ पर जो भी कैप्चर शो हो रहा है उसके बाद डाल के लॉगिन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे दोस्तों इस तरीके का डैशबोर्ड ओपन होगा। यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर इस बॉक्स में लॉगिन आईडी में फिल करना है। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ फिल करना बच्चे की, यहाँ पे मोबाइल नंबर फिल कर लेंगे। फिर जो भी कैप्चर शो हो रहा है वो फिल करके लॉगिन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही लॉगिन पे आप क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं पहले आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन फिल करना है, फिर उसके बाद पेरेंट के डिटेल फिल करना है, उसके बाद आपको चूज स्कूल करना है, फिर उसके बाद अपलोड डॉक्यूमेंट, फिर डिक्लेरेशन एंड सबमिटेड। तो यहाँ पर देख सकते हैं आपको पहले आपका बच्चे का नाम शो होगा और जो भी डिटेल आपने दी थी अभी तक रजिस्ट्रेशन में वो आपका शो होगा। फिर उसके बाद आपको यहाँ पे अपने बच्चे का जेंडर चूज कर लेना है, जो भी जेंडर होगा। फिर स्क्रॉल डाउन कर लेंगे। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ से पूछा जा रहा है परिवार का वर्ग, आय वर्ग, इनकम फैमिली पूछी जा रही है। अगर आपकी फैमिली के अंतर्गत कम आय के वर्ग के अंतर्गत नहीं है तो इस पर क्लिक करेंगे तो किसी प्रकार का डॉक्यूमेंट नहीं मांगा जाएगा। आर्थिक रूप से कमज़ोर ई डब्ल्यू एस या ओ बी सी के अकॉर्डिंग आते हैं तो यहाँ पर इस चूज करेंगे तो फिर E B C, E W S या B P L certificate number आपको फिल करना पड़ेगा और यहाँ पे ई डब्ल्यू एस का जो है जारी करने का डेट मांगा जाएगा। फिर ई डब्ल्यू एस के जो जिसने जारी किया है उसके अधिकारी के नाम लिखे जाएंगे। फिर उसके बाद यहाँ पे वर्ग जो भी होगा आप चूज करेंगे ओबीसी के अकॉर्डिंग या जनरल के अकॉर्डिंग। उसके बाद यहाँ पर आपको यहाँ पे जो बच्चे का ब्लड ग्रुप है आपके आपको मालूम है तो मेंशन कर सकते हैं, नहीं तो इसको ब्लैंक छोड़ सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अगर दोस्तों आप यहाँ पे पहले वाले पॉइंट पे क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं आपके बच्चे का जो भी जाति प्रमाण पत्र है वो सब नहीं मांगा जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर इस तरीके का अगर आप बच्चे का जाति प्रमाण पत्र है तो यहाँ पर आप क्या करिएगा दोस्तों, डेट जरूर डाल दीजिए। ईडब्ल्यूएस के सर्टिफिकेट नंबर जो जाति प्रमाण पत्र का नंबर है वो डाल देंगे। जैसे ही दोस्तों आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे फिर उसके बाद यहाँ पे माता का विवरण मांगा जाता है और एक साइड में पिता का। तो आप देख सकते हैं इस साइड में माता का यहाँ पे टाइटल आपको मेंशन करना है और उसके बाद यहाँ पे माता का कंप्लीट जो भी नाम होगा वो फिल करेंगे। फिर उसके बाद माता का आपको नेशनलिटी चूज कर लेना है। फिर उसके बाद आपको यहाँ पूछा जा रहा है ऑप्शन में कि क्या आपके माता और पिता दोनों एक ही स्थान पे रहते हैं, तो आपको यस या नो पे आपको अपने अकॉर्डिंग चूज करेंगे। यस करेंगे तो ऐसी स्थिति में जो भी यहाँ पे एक बॉक्स में अगर फिल करेंगे ऑटोमेटिकली दूसरे बॉक्स में फिल होता चला जाएगा। फिर स्क्रॉल डाउन करेंगे, स्क्रॉल डाउन करके उसके बाद आपको यहाँ पे देख सकते हैं आपको माता का जो भी इन कंट्री है वो चूज करेंगे। फिर माता जी के रेसिडेंट स्टेट चूज करेंगे। फिर उसके बाद जो भी आपका जो सिटी है आपको सिटी को चूज मेंशन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे घर का पता पूछा जा रहा है, विलेज एंड पोस्ट एक साथ मेंशन कर सकते हैं। फिर उसके बाद एरिया का पिन कोड आप मेंशन कर सकते हैं, जो भी आपका एरिया का पिन कोड है। इसमें विलेज एंड पोस्ट एक साथ हम यहाँ पे मेंशन कर लेते हैं दोस्तों। विलेज एंड पोस्ट जो भी है आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे मेंशन, अलग अलग है तो विलेज भी अलग अलग करके मेंशन कर सकते हैं इसी में। उसके बाद आपको अगर घर का टेलीफोन नंबर है मेंशन कर सकते हैं, ऑप्शनल है दोस्तों है। और यहाँ पे मोबाइल नंबर आपका फिल कर सकते हैं माता जी का, और ईमेल आईडी मेंशन कर सकते हैं। अगर आप ये देना चाहें मेंशन कर सकते हैं, नहीं तो इसको आप वैसे ही रहने दीजिए। अगर आप यहाँ पे यहाँ पे चूज कर लेते दोनों सेम है तो आपको यहाँ पे देख सकते हैं ये ऑटोमेटिकली फैच हो जाएगा आपका डाटा, आपको यहाँ फिल करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद यहाँ पे पिता का जो है टाइटल जो भी है वो फिल करेंगे। पिता का जो भी आपका नाम होगा कंप्लीट यहाँ फिल करेंगे। फिर उसके बाद नेशनैलिटी को चूज कर लेंगे। फिर स्क्रॉल डाउन करिएगा। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे माता का व्यवसाय पूछा जा रहा है। व्यवसाय यदि माता काम करती थी या निम्नलिखित जानकारी आपको फिल करना है, ऑक्यूपेशन लिखना है, संस्थान का नाम लिखना है। अगर है, अगर आपकी जानकारी में है आप जानते हैं तो मेंशन कर सकते हैं, अगर नहीं करती हैं तो आपको यहाँ पे ब्लैंक ही छोड़ दीजिए। फिर उसी इसी तरीके से यहाँ पे पिता पिताजी काम करते हैं या करते थे उसकी जानकारी आपके पास अवेलेबल है, मेंशन कर सकते हैं, नहीं तो उसको भी आप ब्लैंक छोड़ सकते हैं। यहाँ पर आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है।
जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं उसके बाद यहाँ पे चूज एंड स्कूल का ऑप्शन आ जाता है। आप यहाँ पे जिस भी स्टेट में आप रहते हैं पहले स्टेट चूज करिएगा, फिर उसके बाद विद्यालय का नाम आप देख सकते हैं बहुत सारा आ गया है। जो भी आपका नज़दीकी विद्यालय है आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। तो यहाँ पे चलिए हम यहाँ पे केवीसी अलीगढ़ पे चल फिल कर लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं विद्यालय का जो है विद्यालय की श्रेणी आ चुकी है और यहाँ पे विद्यालय का जो भी जहाँ पर विद्यालय है वहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ से हो रहा है। और फिर इसके बाद यहाँ पे पंजीकरण एजेंसी स्टेट गवर्नमेंट आ चुका है और यहाँ पे आप देख सकते हैं लोकेशन आपको बताया गया रूरल है या अर्बन है। तो यहाँ पे अगर व्यू मैप पे देखना चाहते हैं कहाँ पर है तो आप यहाँ पे व्यू मैप पे क्लिक कर सकते हैं। और अगर आपसे पूछा जाए निवास से विद्यालय की दूरी कितनी है, आप यहाँ पे अगर कम पाँच साल पाँच किलोमीटर से कम या बराबर है तो इसको मेंशन करेंगे, अगर कम पाँच किलोमीटर से अधिक है तो इसको मेंशन करेंगे। तो आपको बताया गया है अगर पाँच किलोमीटर से अधिक होगा तो आप अपने बच्चे का इस इस केवीसी के अकॉर्डिंग एडमिशन आप नहीं करा सकते हैं। अगर कम है तो आपको यहाँ पे मेंशन कर लेना है। यहाँ पे ग्रीन होना चाहिए, ध्यान रखिएगा दोस्तों। उसके बाद आपको क्या करना है, जो भी आपके नज़दीकी है आप उसी तरीके से बारी बारी आप यहाँ पे चेक कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे आपको यहाँ पे कॉलेज दिए गए हैं, विद्यालय दिए गए हैं, विद्यालय बहुत है। आप अपने जो भी नज़दीकी है आप पाँच किलोमीटर के अंदर है उसको आप मेंशन कर लीजिए। फिर इसके बाद यहाँ पे आप स्क्रॉल डाउन करेंगे, आपसे पूछा जा रहा है कि क्या आप सेवा, इसमें पूछा जा रहा है क्या आपको सेवा प्राथमिक श्रेणी भर, भरने में मदद चाहिए, यस या नो अपने अकॉर्डिंग चूज करेंगे। अगर यस पे क्लिक करते हैं तो ऐसी स्थिति में आपको यहाँ पे मदद चाहिए तो यस पे क्लिक करेंगे, नहीं तो नो पे क्लिक करेंगे। फिर उसके बाद आप यहाँ पे सेवा प्राथमिक श्रेणी आपसे पूछा जा रहा है किसके अकॉर्डिंग आप जो है लेना चाहते हैं, जो भी आप हैं आप इसके अकॉर्डिंग आपको चूज कर लेना है। चूज करने के बाद यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है मदर या फादर आपसे अभिभावक के रूप में किसे हस्तांतरण करना चाहते हैं, यहाँ पे आप मेंशन कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको बच्चे की फ़ोटो अपलोड करना है। यहाँ बताया गया है दो सौ छप्पन के बी के अंदर आपको जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड करना है और यहाँ पे साइन भी आपको अपलोड करना है बच्चे की। यहाँ पे बच्चे का जन्म जन्म प्रमाण पत्र आपको अपलोड करना है और यहाँ पे बच्चे का पासपोर्ट साइज फ़ोटो अपलोड कर लेना है। यहाँ पे बताया गया है दो सौ छप्पन के बी के अंदर जेपीजी फॉर्मेट में आपका होना चाहिए। दोनों अपलोड करके उसके बाद नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे उसके बाद आपका यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड हो जाएगा। उसके बाद आपको एक बार डिक्लेरेशन के लिए दिया जाता है कि अपनी डिटेल को एक बार मिला लीजिए। अगर आपका सब कुछ डिटेल सही है तो ऐसी स्थिति में फिर उसके बाद डिक्लेरेशन कर सकते हैं। तो अभी मेरे पास बर्थ सर्टिफिकेट नहीं है, इसलिए मैं फॉर्म को फिल नहीं करूँगा। बर्थ सर्टिफिकेट बनवाने के लिए दी गई है, जैसे बर्थ सर्टिफिकेट बन के आ जाएगी उसके बाद हम अपलोड करके सक्सेसफुली कर लेंगे। तो इसी तरीके से आपको बर्थ सर्टिफिकेट आपके पास अवेलेबल होना चाहिए और आपका बच्चे का फ़ोटो होगा, उसके बाद आप फाइनल सबमिट कर सकते हैं। तो चैनल पर नए हैं चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। ओके, थैंक यू दोस्तों, बाय।